आज दाउटनेट आप डाउनलोड करें दाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो कीचो, एक की प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाओ अब ही राउनलोड करें इसको संतुष्ट करता है, मतलब हम इस अउकल समीकरन का हल निकालेंगे सबसे पहले तो इस पूरी समीकरन को सबसे पहले 1 प्लस x स्क्वाइर से भाग देंगे तो अगर इस पूरी समीकरन को 1 प्लस x स्क्वाइर से भाग देंगे तो क्या होगा dy by dx प्लस 2x बटे 1 प्लस x स्क्वाईर y बराबर 4x स्क्वाईर बटे 1 प्लस x स्क्वाईर यह हो जाएगा अब यहाँ पर हम जानते हैं कि रेखिक अउकल समी करण कैसे लिखी जाती है dy by dx प्लस p of x into y बराबर q of x जहाँ पर यह p of x और q of x क्या होता है x के फलन होते हैं तो इसका solution कैसे निकाला जाता है सबसे पहले हम समाकलन गुणांग या integrating factor निकालते हैं वो होता है e to the power समाकलन of px dx और फिर क्या करते हैं y into e to the power px dx या यह if factor बराबर q into q of x into if factor या integrating factor dx तो हम क्या करेंगे अगर हम इस समी करण की इससे तुलना करें तो यहां से हमें p of x क्या मिलता है y का गुणांग मतलब 2x बटे 1 प्लस x स्कॉर्ण तदा q of x क्या मिलता है q of x में मिल रहा है 4x square बटे 1 प्लस x square तो सबसे पहले अगर हम if निकाले समाकलन गुणांग तो होगा e to the power px dx का समाकलन तो यह हो जाएगा e to the power 2x बटे 1 प्लस x square का समाकलन तो सबसे पहले हम यह निकालते हैं 2x अपोन 1 प्लस x square का समाकलन तो इसमें अगर हम 1 प्लस x square को t रखते हैं तो यहां से 2x dx क्या होगा dt तो यह क्या हो जाएगा dt बटे 2x dx dt बटे t मतलब लोग t और लोग t मतलब t की जगा 1 प्लस x square तो यहां से मारा if क्या आ गया e to the power यह और यह क्या है log 1 प्लस x square और e to the power log तो यह क्या हो जाता है simply यह कट जाता है और यह बसता है 1 प्लस x square तो मारे पास integrating factor क्या आ गया 1 प्लस x square और अब मारा solution क्या होगा y into integrating factor बलाबर q into integrating factor का समाकलन तो यहां से y into integrating factor 1 प्लस x square बलाबर q क्या है हमारा 4 x square अपोन 1 प्लस x square तो यहां से क्या होगा 4 x square अपोन 1 प्लस x square into integrating factor 1 प्लस x square dx तो यह क्या हो जाएगा y 1 प्लस x square बलाबर 1 प्लस x square तो 1 प्लस x square कट गया और यह बचा 4 x square dx तो इसका समाकलन क्या होगा 4 x square का समाकलन x cube बटे 3 प्लस c क्या होगा एक समाकलन यह तंक तो यहां से हमारा y क्या आ गया y into 1 प्लस x square यह क्या आ गया बराबर 4 x cube बटे 3 प्लस c और हमें क्या दिया हुआ है कि यह जो स्पकर है वह किस से गुजरता है मूल बिन दूसे तो इसका मतलब यहां पर अगर हम 0,0 रखें तो यह क्या होगा 0 बराबर 0 प्लस c तो यहां से c कितना आ गया 0 तो हमारी समिकरन क्या हो गई y बराबर y into 1 प्लस x square बराबर 4 x cube बटे 3 यहां से अगर हम वक्रे की समिकरन 3 into 1 plus x square into y बराबर 4 x cube तो अई चेक करते हैं कि यहां आंसर क्या होगा तो ए उप्षिन में क्या दिया हो है 3 1 plus x square y बराबर 4 x cube तो मारा आंसर क्या हो जाएगा आप यह वच्छाप करें अपने सारे डाउट्स 8 4 4 4 4 पर